शरब पीने से तीन लोगों की मौट की आशेंका है और एक वक्ति की हालत गंभीर बताई जा रही है उसे अस्पताल में भरती करा गया है परीजनों की अनुसार शरब पीने से उसकी मौट भी ये थाना डौकी इलाके के कॉलारा कला गाउं में हुआ और वहाँ पर कोहराम मचा हुआ है उबजिला दिकारी, शेता दिकारी, फतेहाबाद, सहीद, पुलिस पल मौके पर पहुच गया है आगरा से खबर आ रही है शराब पीने से मौत की बात के रहे हैं परिजन थाना डौकी इलाके के कॉलारा कला गाउं में कोहराम मचा हुआ है तीन लोगों की मौत की आशंका है शराफिने से एडियम, सरकेल आफिसर और पुलिस पोर्स मौके पर मौच हो थे पंकश गुपता अमारे सेओकी फॉन लाइन पर है कल रात गंबी जो परिजन आरोप लगा रहे हैं जिनमें रात में तीन लोगों की मौत हो गई और एक गंबी रूप से पास के यह हॉस्किडल में उसको बर्ती कराया गया है खेत्रिये एडियम और सीयो मौके पे मौचुद हैं जात कर उचित करवाई की जाएगी क्या शराब जहरीली होने की बाद सामने आ रही है या कोई और फैक्टर इसमें जो सामने आ रहा हो पंकच। जी मैं आपको बता दूँ जब एडियम और सीयों से बात की गई तो अभी चार्च का बिसे बताया गया है जहां से जारी है जिस तरह से दिन तरा आज पश्राब से नोगोई की ग्रावों में जो मोत हो रही है एक गंबीर किसे है यह और इसमें आला यहां पर एक जंग दिन की पार्टी चल रही थी मकार में इसी दौरान यह मकान अचानक भरभरा कर गिर पड़ा इस हाथसे में मौके पर दो लोगों की मौत की ख़बर है 15 लोग इसमें जखनी बताए जा रहे हैं हाथसे के बाद लोग मौके पर पहुँचे इसके बाद महापर रहात और बचाव का काम शुरू हुआ फिलहाल घायलों को इलाज के लिए इस्पतालों में भर्ती कराए गया हैं साथ ही मकान मालिक और और और्गनाईजर के खिलाफ मुकदमा दर्स करने के आदेश दे दिये दे लापरवाही और कोविट प्रोटोकॉल के उल्लंगन समेट कई धाराओं में उन पर मुकदमा दर्स किया जाएगा ताजगन्च के धादो पुरा एलाटी का इस सारा मामला बताएगा पंद्रा लोग जखमी दो की मौत जो जखमी है उनका स्पतालों में इलाज चल रहा है तस्वीर हाथ से के बात की अएवीर हाभा तेया याल क् तेया मामला बतां जो